नमस्कार हमारे खाऊ दोस्तों। खाऊ दोस्तों, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं आपको लेके जा रहा हूँ एक मज़ेदार और स्वादिष्ट खाने के सफ़र पर। और खुश क्यों हूँ? क्योंकि लता जी गई हुई हैं कुछ शॉपिंग करने के लिए और वो हमें कुछ देर के बाद ज्वाइन करने वाली हैं। और जहाँ मैं आज खाने जाने वाला हूँ ना, मैं फ़ायदा उठा रहा हूँ कि वो अभी हमारे साथ नहीं है, क्योंकि वो खाना वो मुझे खाना नहीं देती, क्योंकि मैं खाने जा रहा हूँ आज Street Food. और आज मैं हूँ मुंबई में मलाड वेस्ट में और ये एरिया है माइंड स्पेस। अब माइंड स्पेस कैसा एरिया है सर? यहाँ पर ना बहुत सारे ऑफिसेज हैं, ज़्यादा करके कॉल सेंटर्स हैं या बी पी ओज हैं जो चौबीस घंटे चलते हैं, यानी कि पूरी तीन शिफ्ट लगती हैं। और जब तीन शिफ्ट लगती हैं तो खाना भी तो उतनी शिफ्टों में खाया जाएगा। तो उसी प्रकार से यहाँ पर बहुत सारी गलियाँ हैं और तीन चार खाऊ गलियाँ इसी माइंड स्पेस में है, जहाँ पर आप आप सोचिए वो आपको मिल जाएगा। आप चाइनीज़ खाइए, स्ट्रीट साइड चाइनीज़, हाँ, पंजाबी फूड कहिए, भजिया कहिए, साउथ इंडियन कहिए, सिंधी फूड कहिए, अलग अलग प्रकार की बेवरेजेस, ड्रिंक्स, सब कुछ जो मुंबई में फेमस है। बटाटा वड़ा भी है, भूलेंगे नहीं, और मज़ेदार चटकारे देने वाली पाव भाजी और डोसे भी। तो चलिए, अब मेरे मुंह में पानी आ रहा है, अब ज़्यादा वेट नहीं करेंगे क्योंकि लता जी किसी भी समय टपक सकती हैं। तो उनके आने से पहले कुछ फटाफट खा लें, फिर उनके साथ कुछ क्या बोलते हैं शरीफों वाला खाना भी खाएंगे। पहले बदमाशी कर लेते हैं थोड़ी सी, आइए हमारे साथ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं पहुंच गया हूं इन्फिनिटी मॉल के पास, जो khau galli है वहां पर। और इस khau galli में भी बहुत कुछ है खाने के लिए, लेकिन मैंने डिसाइड किया कि सबसे पहले मैं यहाँ के फ्लाइंग कुलचे यानी कि कुलचे छोले खाऊंगा, जो कि बहुत मशहूर है। तो चलिए कुलचे छोलों पर अटैक करते हैं। अरे रुक, अरे ये तो लता मैम जैसी दिख रही है।
नहीं सर, वो नहीं है, वो शॉपिंग के लिए गई है ना, आप बिना मतलब में डर रहे हो।
अरे वही है मैं कह रहा हूँ, तुषार ध्यान से देख।
नहीं नहीं नहीं, वो नहीं है।
पक्का?
हाँ वो नहीं है, टेंशन ना लो।
चलो आओ फिर खाते हैं। भाई एक प्लेट लगाना। लता तुम यहाँ और ये
हाँ वो नहीं, वो
नहीं, वो क्या मुझे मना करती हो सब खाने से?
आप तो हमेशा ब्लॉगिंग के बहाने खाते रहते हैं। वो क्या हुआ ना, आज लो लो फील हो रहा था बहुत सुबह से, पता नहीं लो लो फील हो रहा था, भूख अचानक ऐसे लग रही थी ना जैसे बहुत तेज होती है।
हाँ,
निकल रही थी शॉपिंग करके, मैंने कहा चलो खा ही लेती हूँ आज।
और लेकिन मैं तो बहुत खुश हूँ दोस्तों, लता ने कुलचे छोले खाना शुरू कर दिए। इसका मतलब आज मुझे ये इस khau galli में कुछ भी खाने से मना नहीं कर सकती।
क्यों नहीं मना करूंगी, आपको तो रोज बहाना चाहिए, ब्लॉगिंग के बहाने आ जाते हैं कुछ ना कुछ खाने के लिए।
अरे अरे और आप बिना किसी बहाने के खा, ऐसा नहीं चलेगा।
मैं कभी कभी हम हम कभी कभी खाते हैं, ऐसा नहीं होता है।
मुझे जो मन करेगा वो मैं खाऊंगा आज, समझा? और तुमको भी चखाऊंगा ना। आज अभी चीटिंग कर ही रही हो, थोड़ी और कर लो, कभी कभी तो करती हो।
चलो ठीक है, कर लेते हैं आज फिर।
कर लेते हैं तो मैं ले लेता हूँ, पहले मैं तुम्हारे साथ ही शेयर कर लूँ।
<laughs> हाँ लीजिए,
अरे वाह, तो ये है फ्रेंड्स, <laughs> कुलचे छोले मिल गए।
अचार इतना स्वाद है ना इसका, अचार खाओ क्या मजा आ रहा है अचार खा के, ओहो बहुत मजा आ गया।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, ओ हो हो,
हम्म जरा अचार खाइए, साथ बाइट लीजिए, बहुत स्वाद है।
हम्म क्या अचार, क्या गर्मा गर्म छोले और ओए होए।
हम्म मजा आ गया।
हम्म
वो नहीं खा रही हूँ, जरा स्पाइसी अवॉइड कर रही हूँ ना इसलिए।
यार रोड साइड पे खाने का जो मज़ा है ना, मुझे तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में नहीं आता, मैं सच कह रहा हूँ, है ना।
हम्म
ये स्वाद कहाँ मिलेगा? ये मक्खन से भरा हुआ कुलचे और साथ में ये छोले।
हो गया।
हम्म अभी बहुत कुछ खाना बाकी है, chole kulche तो खा लिए। अब मैं तुम्हें ऐसी जगह लेके चलता हूँ, तुम्हारे लिए सरप्राइज है, ठीक है?
हम्म ले रहे।
वहाँ चलते हैं। हैं लग गया एक प्लेट और, ठीक है, वो भी खाएंगे। तो दोस्तों chole kulche तो हो गए, ज़रूर आइएगा यहाँ पर खाने के लिए। अब कहीं और चलते हैं। तो दोस्तों गरम गरम कुलचे छोले के बाद खाने के बाद ना प्यास लगी, थोड़े से स्पाइसी भी थे, तो अब हम यहाँ पर आए हैं नींबू सोडा पीने के लिए। और यहाँ पर मुझे बताया गया दोस्तों ने कि यहाँ का नींबू जलजीरा सोडा बहुत फेमस है। तो भाई एक लगा दे नींबू जलजीरा सोडा फटाक से, ठंडा ठंडा, ताकि अंदर ठंडक पहुँचे। क्या बोलते हो, क्या बोलती हो?
हाँ ज्यादा ठंडा नहीं पीऊंगी लेकिन मैं।
अच्छा, कम ठंडी बर्फ डालना उसके अंदर। वाह
ये सोडा क्यों अलग से दिया हुआ?
वाह, ये इसको पीने के बाद फिर और डालने का इसके अंदर।
ओ
दोस्तों नींबू जलजीरा सोडा है, पहले मैं पी लूँ ऊपर का इसका, हैं फिर तुमको देता हूँ थोड़ा डाल के।
हाँ, मेरी लिपस्टिक खराब हो जाएगी। नहीं वैसे ये ये खराब होने वाली नहीं है। <laughs> ओह was it so tasty? एक बार में?
हाँ, it is really good.
Really? अच्छा अलग से soda है।
I went अरे डैम गुड।
हम्म
हाँ हाँ, अरे उठाओ ना।
मैं तो पहुंच ही नहीं रही हूँ उस तक।
हाँ हाँ हाँ, नाइस।
नाइस।
हाँ, चटपटा मज़ेदार। क्या है, क्या हो गया?
हाँ नाइस।
नाइस।
मुझे लगा थोड़ा मीठा भी होगा शायद, मैं मीठा ढूंढ रही थी।
अच्छा, नींबू जलजीरा सोडा ने कुलचे छोले को कर दिया हजम।
आह
चलते हैं अगले स्टॉल पर, आइए। तो दोस्तों हमारे साथ और भी बहुत सारे खाऊ दोस्त मिल गए हमें यहाँ पर। ये भी सब खाने पीने के शौकीन हैं। उन्होंने हमें बता दिया है कि यहाँ पर हमें क्या क्या खाना चाहिए, तो हम इनकी एडवाइस फॉलो करेंगे और जो इन्होंने बोला हम वही खाएंगे, ठीक है? तो बोल दीजिए, खाइए पीजिए ऐश कीजिए।
खाइए
हाँ धन्यवाद, अभी नहीं, बाद में होगा। Thank you. तो दोस्तों अब हम आए हैं अपने अगले स्टॉल पर और यहाँ पर मिलती है बिरयानी, चिकन बिरयानी और चिकन पुलाव। लेकिन क्योंकि लंच टाइम है, मैं यहाँ पर चिकन पुलाव मांगने आया तो चिकन पुलाव का डब्बा खाली, ये देखिए खाली।
पतीला खाली हो गया है।
अब मुझे मिलेगी सिर्फ चिकन बिरयानी। तो चिकन बिरयानी डाल रहे हैं हमारे दोस्त, तो ये डल रही है बिरयानी। वाह भाई, आपका नाम? वाह, सुलेमान की बिरयानी साथ में, अरे वाह, रायता भी है कांदे और टमाटर का, है कि नहीं?
सुलेमान भाई
और साथ में ले आओ यार, हाँ हाँ, चम्मच हाथ से खाऊं, मज़ा आएगा, हाथ से, हाथ से ही आएगा मज़ा। तो ये तुम तो नहीं खाओगी, सॉरी।
ये तो मैं खा नहीं सकती बिल्कुल।
गरम गरम है एकदम, हाँ कसम से।
चलो एंजॉय, अच्छा है आपको मिल गई बिरयानी है ना, बिरयानी मिल गई, और क्या चाहिए
ये जी हाँ, बिरयानी, चिकन बिरयानी, हाँ हाँ मस्त चिकन।
भाई साहब? वेज बिरयानी नहीं रखते हैं?
<laughs>
वेज भी होनी चाहिए ना, paneer biryani.
And surprisingly it is so good.
अच्छा,
हम्म
अब लेकिन इस बहाने पर रोज मत आ जाइएगा यहाँ पे।
नहीं, मैं घर पे बनाऊंगा ना यही टेस्ट।
अच्छा,
क्या बोलते हो?
तो अगर रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में नीचे लिख दीजिएगा, खाओ दोस्त बनाएंगे ये वाली बिरयानी आपके लिए।
चिकन कहाँ है ये? मुझे मन था पुलाव खाने का, पुलाव बड़ा टेस्टी लग रहा था इनका, यखनी पुलाव जैसा था, लेकिन ये बिरयानी भी ऑसम है। तो आप बहुत है भाई, कसम से मैं कह रहा हूँ, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था रोड साइड पे इतना स्वादिष्ट खाना।
इतना स्वादिष्ट, ये असली मज़ा एक्चुअली होता है यहाँ पे, जो भी बोलो असली मज़ा होता है।
हम्म I wish you could eat. Veg biryani बनाने बोलेंगे इनको, है ना।
<laughs> हाँ तो भाई साहब वेज भी बना दीजिए।
हम्म तो दोस्तों बिरयानी ख़त्म करते हैं और आगे बढ़ेंगे और इस इतनी सारी खाऊ गलियों में से किसी और गली में जाकर कुछ और चुनेंगे आपको दिखाने के लिए। तो मैं बिरयानी खाता हूँ, ठीक है, आप भी खाइए। तो खाओ दोस्तों, अब हम दोनों पहुंच गए हैं ये हमारी प्यारी सी बहन के स्टॉल पर, जो कि माइंड स्पेस में ही है, और ये देती है घर का बनाया हुआ वेज और नॉन वेज महाराष्ट्रियन स्टाइल खाना।
वाह,
आज आपके पास क्या क्या है आप हमें बताइए।
चिकन कड़ी है, अंडा कड़ी है, दाल है, चावल, घेवड़ा है और चवली का है।
हाँ, भाजी कौन सी है? अच्छा, तुम क्या क्या लोगी? चौली, दाल ये है।
तो दा आ चौली मेरी फेवरेट।
हाँ, तो इनको बोलते हैं एक वेज थाली लगा दे और एक नॉन वेज थाली लगा दे।
हाँ हम्म
नॉन वेज में क्या क्या है? अंडा और चिकन है ना, तो अंडा रहने दो, दोनों को नहीं, बेचारों को एक साथ टकराऊंगा मैं।
हाँ हाँ हाँ।
चिकन दे दो, चिकन थाली दे दो और एक veg thali दे दो। ये हो गई दोनों थालियां तैयार, veg thali और चिकन थाली। चिकन थाली का क्या प्राइस है?
स्टिल एक ले लेते हैं। अच्छा,
एक सौ बीस।
चिकन थाली उसमें अंडा कड़ी भी आता है, चपाती तीन देते हैं ना उसमें आप, वो पूरे का एक सौ बीस। तो तीन तीन चपाती, चिकन करी, अंडा करी, राइस हंड्रेड एंड ट्वेंटी। और ये वेज प्लेट कितने का?
साठ रुपये।
साठ रुपया, सिक्सटी रुपीज़।
आहा आहा,
मतलब एक सब्जी, दो तरीके की दालें बोल सकते हैं इसको, साथ में चपातियाँ, राइस और अचार और प्याज, साठ रुपए में। क्या बात है, मुंबई is great. चलिए अभी खाते हैं दोस्तों, मज़ा आ रहा है सड़क के किनारे ये चिकन रस्सा पेड़ के नीचे और ऐसा खाना घर जैसा बना हुआ।
पेड़ के नीचे। <laughs>
आहा, ओ तेरी यार, ये जो गलियां हैं ना, ये मुझे सरप्राइज कर रही है सच में।
ये तो बिल्कुल होममेड है, बिल्कुल।
हाँ, ये, ये भी होममेड ही है, घर से ही बना के लाती हैं।
जो लोग घर का खाना मिस कर रहे हैं, बैचलर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं या वर्किंग हैं, मतलब अगर आप मिस कर रहे हो तो डेफिनेटली मस्ट ही चाहिए।
हाँ,
Slightly spiced and nice है ना।
बहुत मस्त है। और ये चिकन जो हम लोग मालवानी चिकन कहते हैं, जिसे महाराष्ट्रियन चिकन कहते हैं, ऐसे ही बनता है घर पे भी। ना ज़्यादा इसमें ऑयल है, ना ज़्यादा स्पाइसेस हैं, एकदम homemade delicious chicken curry rice.
हम्म
यहाँ पर तो हर रोज़ आने का और एक एक रेडी पे कंसंट्रेट करने का।
और एक्सरसाइज जरूर करने का रोज।
हाँ वो बहुत ज़रूरी है।
<laughs>
मैं गया था साइकिलिंग आज,
मैंने मिस की।
आज मैं विनर। तो दोस्तों इसका मैं पता बता दूं आपको, ये इधर पैराडाइम बिल्डिंग है सामने, पैराडाइम बोलते हैं, पैराडाइम बी, उसके बिल्कुल सामने एक छोटा सा स्टॉल है यहाँ पर।
पैराडाइम, पैराडाइम।
आप कभी भी आएंगे यहाँ पर माइंड स्पेस में, ढूंढ ढूंढ के आइएगा।
दीदी का नाम तो पूछ लो।
हम्म दीदी आपका नाम क्या? पूजा। पूजा जी का स्टॉल है ये, और very very good homely Maharashtrian food, veg और नॉन वेज दोनों। तो दोस्तों हम एंजॉय करते हैं अपना ये महाराष्ट्रियन फूड। कौन कौन से प्रांतों का खाना खा लिया अभी तक देखिए आप, और अभी कुछ और प्रांत बाकी हैं तो यहाँ से वहाँ चलेंगे।
हाँ,
दादा जी थोड़ी भूख रखिएगा, ओके?
डबल एक्सरसाइज करनी पड़ेगी कल।
बिल्कुल करेंगे। तो ये ख़त्म करके आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं दाडो सुट्ठो, यानी कि very good, very tasty, everything nice. और हमारे साथ है मिहिका जी, जो इस छोटे से स्टॉल को यहाँ पर चलाती हैं khau galli मलाड में।
Hello.
तो मिहिका जी, ये जो आपने स्टॉल लगाया है, मुझे लगता है ये सिंधी डिशेस का स्टॉल है।
Right right right.
और वैसे मुझे मुंबई में, मतलब मैं सारी अभी khau galli घूमी है, ऐसा मुझे स्टॉल कोई स्पेशलिटी का दिखा नहीं।
हाँ, so normally Sindhi cuisine, Sindhi food अभी तक काफ़ी लोगों को पता नहीं है। तो आप नॉर्मली हर जगह देखोगे आपको महाराष्ट्रियन खाना मिल जाएगा, पंजाबी मिल जाएगा, अदर वैरायटीज़ मिलेंगे, बट सिंधी खाना किसी ने खाया नहीं है।
हाँ,
So I am trying to promote Sindhi food now.
okay, that's very good. ये हमारी वाइफ है लता, इनको सिंधी खाना खास करके बहुत
Hello.
हाँ
पसंद है। और आपकी फेवरेट डिश कौन सी है मेरे को या?
आ, मुझे कोकी बहुत पसंद है, इनफैक्ट साई भाजी पसंद है, सिंधी कढ़ी बहुत पसंद है, because I have lot of Sindhi friends, तो मैंने उन सबके घर पे खाया हुआ है। And I am missing also one of my friends Shirin. Shirin, if you are watching the video, I am really missing you, you have made me taste koki first time.
और मैं कोकी आज मैं पहली बार खाऊंगा, मैंने कभी कोकी खाई नहीं। मुझे लता ने बताया कि प्याज का पराठा टाइप होता है वो।
अच्छा, राइट राइट, ऐसा ही होता है, काफ़ी लोगों ने खाया नहीं होता है, नो, जो पहली बार यहाँ पे
हाँ हाँ हाँ,
और बच्चों के लिए भी बड़ा अच्छा होता है ये, tiffin के लिए, and very good it is.
उन्होंने सिंधी खाना taste. Right, very healthy,
okay okay,
made with whole wheat and उसको हम लोग दही के साथ सर्व करते हैं। So it's a very healthy breakfast brunch.
very good. तो चलिए अब हम कुछ सिंधी street food कह, कह नहीं सकते इसको, सिंधी ऑथेंटिक खाना ट्राई करते हैं, but on the street.
या
Okay, चलो let's start. ये फ्रेंड्स बन रहा है dal pakwan, क्या बात है, पकवान के ऊपर पड़ी ये चने की दाल है ना।
चने की दाल।
Okay nice. अब क्या क्या डाला जाएगा इसकी सुंदरता और बढ़ाने के लिए।
ओके,
चाट मसाला।
ये सिंधी मसाले का मिक्स है।
ये क्या चीज़ है? Okay,
This is our secret recipe, ये इंग्रेडिएंट है।
ingredient <laughs> ये लाएगा इसमें सिंधी फ्लेवर।
<laughs> Right right.
और ये ओके
ये मीठी चटनी है और इमली की बनी हुई, और ये अपनी तीखी चटनी पुदीने की।
ओके ओके ओके, मीठी चटनी, तीखी चटनी, सिंधी मसाला और ये प्याज,
Right right.
क्या बात है।
सो नॉर्मली आप इसको साइड में भी ऐसा सर्व करते हैं हम
हाँ
हाँ, साइड में खाया हुआ है मैंने, कटोरी में लेके ऐसे।
हर बार ऊपर नहीं, साइड में, हाँ। बट यहाँ पे सारे लोगों को पता नहीं है कि सारा कैसा मिक्स करना है, तो
हाँ
ओके,
अच्छा,
इसीलिए हम लोग पूरा बना के देते हैं ताकि आप कुछ भी फ्लेवर्स मिस नहीं करें।
Very good. तो लता आप ट्राई कीजिए पहले <laughs> और बताइए।
हाँ, I have one bite. हालांकि मेरा पेट बहुत भर गया है, लेकिन still it is so tempting, इतना टेस्टी लग रहा है देख के। ये गरम है एकदम।
अब हम तीनों देखेंगे बढ़िया। तो अभी तो बना है। <laughs>
सनग्लासेस मेरे खाने के चक्कर में।
अब यहाँ तो सन है नहीं वैसे, है ना? हाँ, ओहो, अच्छा,
Very tasty. हमारी शूट पे बहुत बार आता था आ, ये
अच्छा,
dal pakwan,
dal pakwan, लेकिन ऐसा टेस्ट मैंने कभी नहीं खाया। Specially the masala, you must taste.
Okay,
उसके मसाले से ही है एक्चुअली इसका टेस्ट.
हाँ, इसीलिए हम लोग सब पूरी
क्या बात है।
Hmm,
तरह से बना के देते हैं।
ओह, this pakwan is so crisp, बस टूट गया।
very tasty. Hmm, and hot dal, crisp and tasty
गर्मा गर्म दाल, क्या बात है। हम्म,
है ना? You can not stop actually. काश पेट में जगह होती और।
by God, Megha, very good.
तो normally you can also have it for brunch as well as breakfast,
Okay,
या
and lunch तो है ही, क्या बात है,
lunch है। और यहाँ पे इवनिंग स्नैक्स भी बहुत खाते हैं लोग ऐसे।
हाँ,
बढ़िया। अभी अगला आइटम क्या खिला रही है?
अभी आपको मैं खिला रही हूँ कोकी
कोकी। हाँ, कोकी द नाम is only so sweet, Koki Koki.
Koki Koki
मतलब यानी कि दालक पाल की सब्जी, साथ में सिंधी पुलाव और ये टुक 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 टुक
दाल पालक। हाँ,
आलू टुक,
आलू टुक टुक। तो पहले मैं आलू टुक, तो पहले मैं आलू टुक को टुक करता हूँ।
टुक टुक नहीं, आलू टुक।
ये लीजिए,
ओहो,
मुझे तो आरव की याद आ रही है, ये वाले आलू देख के I am sure बच्चों के बहुत फेवरेट हैं।
Sindhi style peri peri French fries, <laughs>
आप बोल सकते हैं।
बस ये आलू दे दो मुझे, कुछ और मत दो।
है ना, कमाल है, वेरी नाइस,
तो ये अभी बारिश में लोग बहुत पसंद करते हैं शाम को,
हम्म,
डेफिनेटली।
सिर्फ you know like to eat this aloo tuk.
हाँ
हम आएंगे बारिश में
या
बिल्कुल।
खाने।
and then we also have pakoras also, Sindhi pakoras बारिश में।
अच्छा, बारिश में शुरू करोगे आप
पर
हाँ, सिंधी पकौड़े और आलू टुक,
सिंधी पकौड़े? अभी सिंधी पकौड़े और जो रास्ते में बाकी ये भजिया वगैरह मिलती है, इसमें क्या फर्क है
उसकी मेकिंग में फ़र्क है, मसाले थोड़े डिफरेंट होते हैं।
जो आपके सीक्रेट है?
सीक्रेट।
ये मसाले की फैन हो गई हूँ मैं तो।
<laughs>
मैं सोचा था नहीं खाऊंगी, but I am not able to control.
शाही भाजी, दाल पालक, क्या बात है। वैसे सिंधी और पंजाबी खाना काफी सिमिलर होता है ना, अलग है?
इसको आप नहीं नहीं, बहुत डिफरेंट है, बहुत डिफरेंट।
अलग होता है।
अच्छा, मुझे हमेशा लगता था सिंधी पंजाबी सब खाना सबका सेम होता है।
तो इसीलिए आप पराठे खाते हो नॉर्मली और ये कोकी खाओगे ना, एकदम डिफरेंट है,
हाँ,
हम्म, अच्छा, इसको इसके साथ खाना है?
इसके साथ खाना है।
लालच बस चाहिए था।
हाँ, मैं तुमको खिलाता हूँ, देख रही हो ना?
नहीं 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 नहीं, हाँ मेरा पेट बहुत सच।
अरे एक चम्मच, अरे एक चम्मच, प्यार से नानी बोलते हैं, ले लो ले लो ले लो।
कैसा है?
तो बेसिकली सिंधी खाना हर वे से आपको हेल्दी
साथ में ये
This is very simple, बहुत ही मतलब माइल्ड है स्पाइस इसमें और हार्डली मिर्ची मिर्ची कुछ बहुत तेज़ नहीं है, बहुत सूदिंग खाना है वैसे, लेकिन चटपटा ये है साथ में।
दिखेगा।
कॉम्बिनेशन तगड़ा है, साई भाजी, पुलाव एंड आलू टुक।
हाँ हम्म और ये एकदम सिंपल एक्चुअली सादा खाना, बहुत टेस्टी है।
आलू टोक।
हाँ चलो हम सिंधी मील एंजॉय करते हैं और बहुत जल्दी मिलते हैं। ओके तो दोस्तों साई भाजी खा ली, पुलाव खा लिया, dal pakwan खा लिया, अब ये आई है हमारे पास प्याज की कोकी।
ओके या
कोकी, हाँ यस यस, ये तो मैं वेट कर रही हूँ, कितना भी पेट भरा हो मैं इंतज़ार कर रही हूँ इसको खाने का।
कोकी जो लता जी की फेवरेट है, तो लता जी पहले टेस्ट करेंगी इसको।
और दही के साथ खाई जाती है। हम्म ये भी
और दही के ऊपर ये मसाला पड़ा हुआ है, मस्त सिंधी मसाला, ग्रेट।
amazing, you will love it hundred percent.
क्या डिफरेंट फ्रॉम अपना घर का जो आलू का पराठा, प्याज का पराठा होता है।
अब खाओ, मज़ा आ जाएगा,
गर्म है कितना ना, ये देखो। नहीं
बहुत स्वाद है। ये भी ब्रंच की तरह आराम से खाई जा सकती है। क्या मज़ेदार है ना। हाँ हाँ हाँ, मज़ा आ गया।
इसमें कोई दाल वाली मिक्स है,
नहीं नहीं, उसमें सिर्फ कांदा और मसाले रहते हैं और हम लोग दाल साइड में सर्व करते हैं।
पर वो जिस तरह से बनी हुई है एक्चुअली,
हाँ हाँ,
क्रिस्प तवे के ऊपर गर्मा गर्म।
हाँ, और दही के साथ तो बस।
और घी में बनाते हैं हम लोग, प्योर घी में बनाते हैं।
हाँ
अच्छा प्योर घी में बनाई है।
एक्चुअली वैसे friends I would like to say that Sindhi food is quite healthy, क्योंकि हर फूड में इनके प्रोटीन रहता है, ये नहीं तो हमारे Indian food deficient in protein होते हैं, क्योंकि कोई ना कोई तरीके की दाल रहती है।
और
इनफैक्ट जैसे साई भाजी में जो है वो पालक भी थी, so again it is on the healthier side. मसाले भी मीडियम होते हैं, बहुत तेज़ नहीं होते हैं, एंड वो बहुत बहुत फ़ायदेमंद है वो तो।
और जो आप छुप छुप के kulche chole खा रही थी उसमें क्या है?
<laughs> हाँ, इसलिए वो पेट भरा है लेकिन रुका नहीं जा रहा है।
<laughs> क्योंकि वो खुशी देते हैं और ये फूड हेल्थ देता है, तो दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, happiness also and health also.
Yes, both the things balance. Ah,
और कुछ खाना पसंद करेंगे आप?
सिंधी पापड़ ट्राई
I wish I was hungry.
आ,
करिए साथ में,
पापड़ खपे तो क्या बोलते हैं?
पापड़ बिना
पापड़ खपे चाहिए तो।
पापड़ खपे मतलब पापड़ चाहिए, पापड़ खपे।
ये सिंधी पापड़ है हमारे खुद के बनाए हुए।
ओके, ये खुद के बनाए हुए पापड़ है, वाह।
हाँ,
तो
नाश्ता करने आ जाए किसी दिन। कितने बजे लगे
सुबह कितने बजे शुरू करते हो आप?
हम लोग ग्यारह बजे,
ब्रंच
ग्यारह बजे से?
रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक।
कराने ले आना।
ग्यारह से साढ़े ग्यारह यहीं रहती हैं।
हाँ
बहुत मेहनत है, बहुत मेहनत है,
Hats off, really,
हाँ, वो तो है।
Really hats off,
really hats off. All the best, really all the best.
Thank you very much, thank you,
great.
Amazing.
thank you.
तो दोस्तों हमेशा बोलता हूँ, ऐसे जो लोग छोटे छोटे बिजनेस चलाते हैं, इतनी मुश्किलें आती हैं, weather, other things also, but ये लोग डटे रहते हैं। और अभी जैसे इन्होंने बताया बारह घंटे यहाँ धूप हो बारिश हो यहीं रहती हैं और दोस्तों को, लोगों को इतना टेस्टी टेस्टी सिंधी खाना खिलाती हैं। तो आप प्लीज़ अगर आप सिंधी खाने के शौकीन हैं, नहीं भी हो, आप ट्राई कीजिए सिंधी कुजीन, बहुत ही अलग, बहुत ही डिफरेंट है। आइए khau galli मलाड वेस्ट में, किसी से भी पूछ लीजिए डाडो सुठो किधर है, पता चल जाएगा, बिल्कुल कार्टर ब्लू के सामने है, इन khau galli Malad West. Let's enjoy Koki
I hope आपको सारा फूड डाडो सुठो लगा।
डाडो सुठो।
हाँ बिल्कुल, women empowerment.
<laughs> Oh yes,
<laughs>
Thank you, thank you so much.
great.
हम्म तो एक और प्रांत का खाना हुआ संपन्न, अब चलते हैं कहीं और। क्या सोच रहे हो, बहुत खा रहे हैं? अरे नहीं, अभी तो पिक्चर बाकी है, आइए हमारे भाई। क्या नाम है आपकी दुकान का?
D N ice cream.
D N ice cream, Infinity Mall के सामने, again at Malad West only. तो खूब खाना खा लिया, आप तो देख लिया होगा। वैसे मैं क्या बोलूँ, क्यों लता जी आज कुछ ज़्यादा नहीं खाया ना? क्या हुआ? <laughs> इतना खा लिया कि कोई बोल नहीं पा रही है। तो इतना सब खाना खाने के बाद हम आए हैं अब डी एन कुल्फी सेंटर यहाँ पर, और भाई साहब की पान कुल्फी बहुत फेमस है यहाँ पर। तो भैया लगा दीजिए एक पान कुल्फी, दिखाइए आपकी पान कुल्फी कहाँ है।
ऑन my demand पान कुल्फी।
वाह, ये देखिए पान कुल्फी। अब लगाइए इसको एक प्लेट में। ऐसी गर्मी में ऐसी ठंडी ठंडी कुल्फी, ओह मैं बताऊं दोस्तों, ये व्लॉग को सबसे ज़्यादा लाइक मिलने चाहिए, सबसे ज़्यादा आपको शेयर करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग इतनी तपती धूप में बाहर आए हैं, क्या बताएं।
हाय सच में मजा आ जाएगा। और और टैन हो गया है मुझे।
हाँ
और रेमेडीज के लिए मेरे चैनल पे देखिएगा,
बिल्कुल, और ये सब खाने के बाद पतला कैसे होना है वो भी यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। खाने के लिए यहाँ पर, क्या पतला होने के लिए यहाँ पर।
पतला होने के लिए यहाँ पे।
तो जैसे सब लोग कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, like share and subscribe to our channel for such lovely hot hot and cold cold vlogs vlogs vlogs.
हाँ
वाह जी वाह, हाँ हाँ हाँ, तुम तो पहले से आ कर रही हो, खा के तो देखो।
हाँ, अरे टेस्टी होगी, दिख रही है एकदम टेस्टी दिख ही रही है।
इसके अंदर तो मुझे वो पान की क्या सुपारी वगैरह भी पड़ती है क्या इसके अंदर? पूरा पानी है। हाँ खाओ खाओ खाओ।
वाओ it must be. मैं तो हाथ से खा रही हूँ कुल्फी भी।
हम्म
लखनऊ में मीठा ठंडा पान खाया करती थी जब मैं लखनऊ में रहती थी, ये वही लग रहा है एकदम मीठा ठंडा पान।
वाह
ओ अम्मी
भाई, आप ये खुद जमाते हो कुल्फी वगैरह?
हाँ, कंपनी का।
कंपनी का है, जो भी कंपनी का है उनको बोलो।
बहुत जबरदस्त है, लेकिन मस्ट ट्राई है ये तो।
इसके अंदर गुलकंद, सुपारी, जो भी पान में चीज़ें पड़ती है ना, वो छोटी छोटी हर चीज़ पड़ी है अंदर, और बिल्कुल ऐसा लग रहा है चिल्ड फ्रीजर से निकाल के पान खाया जा रहा है, फ्रोजन। हाँ बहुत ज़रूरत थी इसकी।
हम्म
मैं गरम गरम खाना खाया इतनी गर्मी में, अब जाके कहते हैं ठंड पै गई। हंसते हंसते, खाते खाते, मस्ती करते करते आज का इस व्लॉग को ख़त्म करने का समय आ गया है। तो on this sweet note with this sweet paan kulfi, अगले व्लॉग तक आप ऐसे ही चटकारे भरे खानों का इंतजार करते रहिए। और आप सब बस क्या कीजिए,
खाइए पीजिए ऐश कीजिए, धन्यवाद।
कीजिए। धन्यवाद।